मणिपुर में जिस तरह से दो महिलाओं को नग्न करके परेड कराने का वीडियो सामने आया, उसको लेकर भारी हंगामा हो रहा है। कांग्रेस से लेकर तमाम विपक्षी दल मणिपुर को लेकर सरकार पर हमलावर हैं। इसी कड़ी में एक बार फिर Uddhav Thackeray ने Modi पर जमकर निशाना साधा है। क्या कहा है Uddhav Thackeray ने, देखिए पूरी खबर इस रिपोर्ट में। मणिपुर में दो महिलाओं की बिना कपड़ों के परेड निकाले जाने की घटना ने पूरे देश को हिला दिया है। सोशल मीडिया से लेकर सड़क तक लोगों का गुस्सा फूट पड़ा है। supreme court ने भी इस मामले में स्वतः संज्ञान लिया है। लोग गुस्से में हैं। मणिपुर और केंद्र दोनों जगह सरकार निशाने पर है। इसी कड़ी में उद्धव गुट की शिवसेना ने अपने मुख्य पत्र सामना में Modi पर जबरदस्त निशाना साधा है। मणिपुर पर पीएम Modi के मौन होने के बाद सामना में सवाल करते हुए लिखा गया है कि कश्मीर फाइल्स की तरह ही क्या अब बीजेपी Manipur Files बनाकर देखेगी। इतना ही नहीं, सामना में Modi को लेकर आगे लिखा गया है, मणिपुर में दो महिलाओं को निवस्त्र कर घुमाने वाली वीडियो पर पीएम Modi ने जो थोड़ा बहुत भी बोला वो मूल मुद्दे भटकाने वाला है। बीते कुछ समय से ताशकंद फाइल, महिलाओं का केरल में धर्मांतरण, उनका आईसिस नामक आतंकी संगठन से कनेक्शन आदि को लेकर द केरल स्टोरी बनाई गई। इसके अलावा कश्मीर में आतंकी कार्रवाई को लेकर द कश्मीर फाइल्स फिल्म एक एजेंडे की तरह निर्माण की गई। ये टोली अब मणिपुर की हिंसा पर भी Manipur Files फिल्म बनाए। केरल स्टोरी का पब्लिक शो लगने वाले बीजेपी Manipur Files का इसी तरह से सार्वजनिक शो दिखाने की हिम्मत करेगी क्या? प्रधानमंत्री Manipur Files फिल्म देखने का साहस करेंगे क्या? सामना में लिखा गया है कि संवेदनशील मन को झकझोर कर देने वाले एक वीडियो ने प्रधानमंत्री को मणिपुर हिंसा पर मौन भंग करने पर मजबूर कर दिया, परंतु वे जो भी कुछ थोड़ा बहुत बोले वो हमेशा की तरह मूल मुद्दे को भटकाने वाला है। कुकर्मियों को बिल्कुल भी माफ नहीं किया जाएगा, ऐसा प्रधानमंत्री ने कहा। अब माफ नहीं करेंगे का क्या मतलब है? भ्रष्टाचारियों को माफ नहीं करेंगे, ये पीएम Modi की गारंटी है, ये भी उन्होंने कहा था। दूसरे ही दिन कई कद्दावर भ्रष्टाचारियों को उन्होंने बीजेपी में शामिल करके मंत्री वगैरह बना दिया। इसलिए प्रधानमंत्री की बातों को कितनी गंभीरता से ले। db live ki report.